अलवर जिले में जिला प्रशासन ने भी सार्वजनिक पार्कों में घूमने पर आगामी साथ दिन के लिए रोक लगा दिये इसके बावजूद जिले के सबसे बड़े राज रिशी कॉलेज केमपस के अंदर जंगल में घूमने वालों की संख्या कम नहीं हो रही थी लिहाज प्रशासन ने कॉलेज केमपस में तेल का छिड़काव करा दिया जिससे फिसलने के डर से लोगों का अंदराना बंद हो जाए असल में राज रिशी कॉलेज रियासत कालीन संपत्ती है करीब पचास बिगा से अधिक जमीन पर कॉलेज का भवन और बड़े छेत्र में जंगल है जहां रोजाना सुभे शाम काफी लोग घूमने आते हैं लेकिन पिछले करीब छे माह से घूमने आने आने वाले लोगों को रोका जाने लगा है इसके लिए कॉलेज की तरफ से अलग गार्ड लगा हुआ है और निजी संपत्ती के मालिकों ने भी दूसरा गार्ड बैठा लिया है जो आने जाने वालों को रोकने लगा है इसके बावजूद लोग नहीं रुके तो आखिर में तेल का छिड़काव करना पड़ा गौर्टलब है कि पहले राज रिशी कॉलेज का भवन राजा का महल हुआ करता था मोजुदा समय में भी संपत्ती का राजपरिवार ही मालिक है लेकिन केवल एक रुप्य के किराय पर पूरी जमीन राज रिशी कॉलेज को दी हुई है बतादें की प्रदेश सरकार ने एक दिन पहले ही अलवर जिले में नाइट कर्फ्यू लगाया है मही जिला प्रशासन ने साथ दिनों के लिए सभी सारवजनिक पार्कों में लोगों के घूमने पर भी रोक लगा दी है सौमवा सुबह शहर के प्रमुख कंपनी बाग और नहरू गार्डन में लोग नज़र नहीं आए कुछ लोग पहुँचे भी तो उन्हें रोक दिया गया इस खबर में वस इतना ही तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे हैं मरुधर बुलेटिन नमस्कार